यूपी में जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाली है, तब से ही लगातार एक्शन देखने को मिल रहा है। लगातार माफियाओं और अपराधियों पर शिकंजा कसता जा रहा है। योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन ले रही है। कभी बहन बेटियों के साथ हैवानियत करने वालों का एनकाउंटर हो रहा है, तो कभी दबंग बदमाशों पे बुलडोजर चलाया जा रहा है। अपराध और अपराधियों पर हंटर चलाया जा रहा है और बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ दिया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज आपको UP ATS के धमाकेदार एक्शन के बारे में विस्तार से बताएंगे। भारत में घुसपैठ करता था Abu Saleh, करोड़ों की हुई थी विदेशी फंडिंग, 25,000 रुपए में महिला को बेचा, लखनऊ से UP ATS ने दबोचा। दरअसल अमेरिका में आतंकी गतिविधियों के चलते प्रतिबंधित एनजीओ से फंडिंग लेने वाले syndicate का UP ATS ने खुलासा कर mastermind को गिरफ्तार किया है। UP ATS ने लखनऊ के Manak Nagar से रोहिंग्या और बांग्लादेशियों को अवैध घुसपैठ कराकर यूपी व अन्य राज्यों में बसाने और इसके पीछे आतंकी कनेक्शन संस्थान से चार साल में अट्ठावन करोड़ फंडिंग लेने वाले syndicate के mastermind और पचास हजार रुपए के इनामी Abu Saleh Mandal को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। रोहिंग्या और बांग्लादेशी नागरिकों की अवैध घुसपैठ कराकर फर्जी दस्तावेज से उत्तर प्रदेश के तमाम शहरों और देश के तमाम राज्यों में बसने वाले syndicate पर काम कर रही UP ATS ने बीते साल एक ही syndicate के छह लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। ATS ने आरोपियों से पुलिस कस्टडी रिमांड पर पूछताछ की तो इसके पीछे एक दूसरा ही शख्स mastermind के तौर पर सामने आया, जो अपनी दो एनजीओ के नाम पर लंदन की उस संस्थान से फंडिंग ले रहा था जिसे आतंकी गतिविधियों के चलते अमेरिका बैन कर चुकी है। भारत में घुसपैठ करता था आरोपी। बता दें कि ATS ने इस मामले की जांच शुरू की तो पता चला कि mastermind Abu Saleh Mandal ने फर्जी बिलिंग कराकर और हवाला के माध्यम से धन नकद में प्राप्त किया है। Abu Saleh ने रोहिंग्याओं और बांग्लादेशियों की भारत में घुसपैठ में मदद कराने के लिए प्राप्त कैश का उपयोग किया और उन्हें भारत में अवैध रूप से रहने और काम करने के लिए फर्जी दस्तावेज उपलब्ध करवाए। ATS को जानकारी मिली कि विदेशी फंडिंग का ये पैसा भारत के विभिन्न राज्यों में राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में उपयोग किया जा रहा है। बता दें कि पुख्ता सबूत जुटाने के बाद UP ATS ने लखनऊ के Manak Nagar से Abu Saleh Mandal को गिरफ्तार किया है। Abu Saleh Mandal मूलतः पश्चिम बंगाल के 24 परगना का रहने वाला है। उसने देवबंद के दारुल उलूम मदरसा से पढ़ाई की है। Abu Saleh Mandal दो एनजीओ हरोआ अल जामियातुल इस्लामिया दारुल उलूम मदरसा और कबीर बाग मित्तल अकेडमी चलाता है।
अट्ठावन करोड़ की फंडिंग भेजी गई।
आपको बता दें कि इन दोनों ही संस्थानों के खाते में साल 2018 से 2022 के बीच यानी चार साल में अट्ठावन करोड़ की फंडिंग भेजी गई। ये फंडिंग लंदन की उमा वेलफेयर ट्रस्ट से की गई। उमा वेलफेयर ट्रस्ट पर टेरर फंडिंग में संलिप्तता के चलते अमेरिका ने प्रतिबंध लगा रखा था। Abu Saleh Mandal ने विदेशी फंडिंग को फर्जी बिलिंग से कैश कराता था, जिसके लिए उसने अपने करीबी अब्दुल्ला गाजी के नाम पर गाजी फूड सप्लाई और गाजी मशीनरी के नाम की फर्जी कंपनियां बना रखी थी, जो फर्जी बिल लगाकर हवाले के जरिए भी रकम हासिल कर रहा था। बताया जा रहा है कि अमेरिका में प्रतिबंधित एनजीओ से फंड हासिल कर भारत में अवैध रूप से रह रहे अवैध बांग्लादेशियों और रोहिंग्याओं की आर्थिक सहायता करने और फर्जी भारत दस्तावेज बनाने और हवाला के माध्यम से उस पैसे को राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में प्रयोग किया जा रहा था। ये ATS के एक्शन खुलासे और दूसरी तरफ आतंक की फंडिंग का कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि ऐसे ही कई मामले पूर्व में भी सामने आ चुके हैं, जहां ATS ने ऐसे कई फंडिंग के मामलों का खुलासा किया है। चलिए उन मामलों के बारे में भी आपको विस्तार से बताते हैं। ATS ने बांग्लादेशियों को घुसपैठ कराने वाले गिरोह के तीन सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार करने के बाद एक और बड़ी कामयाबी हासिल की है। गिरोह ने बांग्लादेशी महिला को घुसपैठ कराने के बाद पच्चीस हजार रुपए में बेच दिया था। ATS ने महिला व उसके खरीदार बांग्लादेश निवासी इब्राहिम खान को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया है। बांग्लादेशी महिला बेंगलुरु में पहचान बदलकर एक कपड़े फैक्ट्री में मजदूरी कर रही थी। बता दें कि ATS ने 11 अक्टूबर को घुसपैठ कराने वाले syndicate के सक्रिय सदस्य बांग्लादेश के मीरपुर निवासी आदिलुर रहमान के अलावा बंगाल निवासी शेख नजीबुल हक व अबू हुरैरा गाजी को गिरफ्तार किया था। नजीबुल व अबू देवबंद में रह रहे थे। ATS को उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पश्चिम बंगाल व अन्य राज्यों में बांग्लादेशी नागरिकों की घुसपैठ कराने वाले syndicate से जुड़े अन्य सदस्यों की जानकारी भी मिली थी। ये भी सामने आया था कि syndicate को घुसपैठियों की मदद के लिए विदेशी फंडिंग भी हो रही थी। नजीबुल व अबू ने पूछताछ में स्वीकार किया था कि उन्होंने अदिलुर रहमान को उसके नाम के कुटरचित भारतीय दस्तावेज उपलब्ध कराए थे। उन्होंने देवबंद में रह रहे बांग्लादेशी नागरिक मोहम्मद हबीबुल्ला मसबाह उर्फ नजीब को भी उसके नाम के जाली भारतीय दस्तावेज दिलाए थे।
पच्चीस हजार रुपए में महिला को बेचा।
एडीजी ATS मोहित अग्रवाल के अनुसार जांच में सामने आया था कि अदिलुर रहमान बांग्लादेशी महिला तानिया मंडल को भी घुसपैठ कराकर लाया था, जिसे पच्चीस हजार रुपए में इब्राहिम खान को बेच दिया था। महिला व इब्राहिम दोनों बेंगलुरु में पहचान बदल कर रह रहे थे। वहीं बता दें कि ATS ने दोनों को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया था। दोनों को ट्रांजिट रिमांड पर लखनऊ लाया गया है। बड़ी बात यह है कि घुसपैठियों के इस syndicate को 20 करोड़ रुपए की विदेशी फंडिंग किए जाने के साक्ष्य भी मिले थे।
विदेश से आई रकम का उपयोग घुसपैठियों के जाली दस्तावेज बनवाने, उन्हें शरण दिलाने व राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में खर्च किया जा रहा था। ATS इस दिशा में भी गहनता से छानबीन कर रही है। गिरोह के कई अन्य सक्रिय सदस्यों की तलाश भी चल रही है। बता दें कि syndicate हवाला के जरिए अपने सदस्यों तक रकम पहुंचाता था। ऐसा ही एक और मामले के बारे में आपको हमारे इस स्पेशल स्टोरी में विस्तार से बताते हैं। दरअसल यूपी में मदरसों की जांच में कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। यूपी के 108 मदरसों को सिर्फ दो साल में 150 करोड़ से अधिक फंड मिल रहा है। एसआईटी को जांच में बड़े पैमाने पर मदरसों में विदेशी फंडिंग के सबूत मिले हैं। इन मदरसों को खाड़ी देशों से पैसे मिलते रहे हैं। यूपी के जिन जिलों के मदरसों को विदेशों से आर्थिक मदद मिलती रही है, उनमें बहराइच, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती के साथ-साथ सहारनपुर, देवबंद, आजमगढ़, मुरादाबाद, रामपुर, अलीगढ़ समेत दर्जनों जिले शामिल हैं। विदेशों से फंड भेजने वाली संस्थान कौन सी है, रकम कहां से भेजी गई है, किस तरीके से भेजी गई है, किस अकाउंट से भेजी गई है, इसका पूरा ब्यौरा ATS ने इन मदरसों के प्रबंधकों से मांगा है। फंडिंग मिलने के बाद रकम मदरसे में कहां खर्च हुई, खर्च की पूरी रसीद, खरीदारी का पूरा बिल, सब जांच के दायरे में होगा। बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर के महीने में एडीजी, ATS और अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के अफसरों की तीन सदस्यीय एसआईटी गठित कर मदरसों की विदेशी फंडिंग के जांच के आदेश दिए थे। बता दें कि एसआईटी को जानकारी मिली है कि यूपी के 108 मदरसों को विदेशी फंडिंग मिल रही है। एसआईटी ने इन मदरसों से बैंक खातों का पूरा ब्यौरा मांगा है। दरअसल उत्तर प्रदेश में 25,000 में से 16,500 मदरसे मान्यता प्राप्त हैं। इनमें से कई मदरसों को विदेश से फंडिंग की जा रही थी। योगी सरकार ने इसकी जांच के लिए एडीजी ATS मोहित अग्रवाल के नेतृत्व में तीन सदस्यीय एसआईटी का गठन किया था। इस स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।